Hello friends, let's solve this sum, इसमें बुला गया है, the distance of the point P, this is 26th MCQ of paper no.1, the distance of the point P on the x-axis from A1112, अभी friends x-axis यानि यह axis, मैंने इतना quantity use में लिया है, क्योंकि यह हम use करने वाले, इसमें एक point P है, यहां पर हो सकता है, कहीं भी x-axis पर एक point है, जो की A1112 से 13 units distance पर है, अभी friends, सबसे पहले हम क्या करेंगे, तो हम point A, जो की 1112 है, उससे mention करेंगे, अभी friends, इमने scale रखी हुगी है, because length of my graph is not as much as it needed, अभी friends, आप सोच रहे हो, कि यह long method हो जाएगी, but मैं आपको थोड़ी देर में explain करूँगा, कि मैं ऐसे क्यों कर रहा हूँ, अभी friends में पहले 1112, तो यह 11 है, ठीक है, अभी 11 पर मैं एक straight line बना देता हूं, जिससे कि मेरा graph representation perfect हो, तो यह 11 पर मैं एक straight line बना दी, और यहां पर मुझे बूला गया है 12, right, y का 12, तो यहां पर होगा, मैं scale रखती है, ताकि आपको clear दीखे, so this is my 1112, this point is my, sorry, this point is my 1112, right, here I have 1112, so let me dot over here, this is my 1112, अभी friends, एक point है, x-axis के उपर, जो की 13 unit, 13 centimeter distance पर है, अभी friends में scale रखके check कर रहा हूं, कि कौन सा point 13 centimeter दूर आ रहा है, ठीक है, तो अभी friends में zoom out कर रहा हूं, तो यह देखो 13 centimeter तो यहां पर आ रहा है, ठीक है, 13, 13, तो आप देख सकते हो, 13 perfect 6 number पर आ रहा है, ठीक है, और यह point का नाम हो जाएगा, friends, x का, जो है, वो 6 है, so this is 6, 0, right, x का पहले लिखते है, तो this is named as 6, 0, अभी में option में check कर रहा हूं, तो मेरे पास 6, 0 है ही नहीं, यह देख के आपको, friends, tension में आने की जरूरत नहीं है, there are two points in x-axis, which may follow, sorry, which follows this condition, right, so let's take over, here, so यहां पर मुझे दिख रहा है, isn't it, यह 16 point दिख रहा है, ठीक है, मेरा graph इतना लंबा नहीं है, but 16, 0, so यह point हो गया, 16, 0, so my answer, a is correct, right, so a, आप answer is correct, that is 16, 0, let me circle it, so friends, आपको समझ आया होगा, कि यह कैसे हुआ, अभी friends, आप सोच रहे हो, exam में कैसे करेंगे, exam में friends, में आपको suggest करना हूँ, कि आपको पता चल जाएगा, कि 11, 12, ठीक है, 11, 12, दोनों number positive है, यह first quadrant है, हमारे तो first quadrant में आते हैं, तो आपको rough page पे सिर्फ first quadrant बना के, यह denote करके check करना है, अगर आप इसकी method करने जाओगे, तो इससे भी lengthy होगा, ठीक है, और मैंने अगे भी वीडियो में बुला हुआ है, कि इतना तो आप बना के ही रखो, यह लंबा graph बनाने की ज़रूरत सायद पड़े, तो आप temporary फटाफट बना सकते हैं, और उसमें आपको सभी point denote करने की ज़रूरत नहीं है, आप क्या कर सकते हो, एक y-axis बना दो, x-axis बना दो, ठीक है, सीद्धा आप 11 को dot कर दो, खडी line बना दो, इधर आप scale लगके 12 को dot कर दो, खडी line बना दो, फिर चेक करो, अगर यह point आपको मिल रहा है कि यह y-axis, sorry, x-axis पहे है, तो आप scale से देख लो, कौन सा point है हो, so that you can do the faster, इसकी method भी है friends, theoretical method will take minimum 5 minutes, so I am not teaching it over here, पर इसकी method है, आपको समझ रही है, तो आप मेरा video, coordinate geometry chapter number 8, YouTube पे मिलेगा, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है, so my answer is 16-0, so आपको समझ आया होगा, हम next MCQ पे जाते है, अभी friends, इससे कि आगे technique दी हुए, किस तरह से हम करेंगे, त मैंने बहुत अच्छे तरीके से सारे के सारे formula and sums बताए हुए, मैं आप सबको request कर रहा हूँ कि एक पर वारा trigonometry YouTube में, आप देखिए, या आपके पास कोई भी source से मेरे videos आये हो, आपके पास अपने computer में हो, memory card में हो, penter में कहीं भी हो आपके बार्स, तो आप उसमें देख सकते हो, अभी friends यहां बन देखते है, cost 10, cot sign अभी सबसे पहला हम छेक करते, cost किसका उल्टा है? C वाला एक ही option है आप देख सकते हो और को option है first में C जाता है तो मेरा D option correct हो गया है this is the technique that you can solve the MCQ in faster way अभी आपको सभी verify करने नहीं जाना है 2 के साथ D ही जाएगा ठीक है 10 is equal to 1 upon 40 होगा but let's not waste time इसमें से जो भी आपको आद है वो देख लो उसके साथ कॉनसा महचुर है वो देख रो और आप encircle कर दो यह MCQ solve करने के लिए पहले friends में एक आपको pair समझाना चाहता हूँ जो कि मैंने trigonometric के video में बहुत अच्छे दरीके से समझाई हो गई है यह papers की जो आप videos बना रहा हूँ वो मैं इस तरह से बना रहा हूँ कि सायद आप में videos नहीं देखिए हो मेरी तो भी आपको समझाए देखो इसमें sin cost वाली जो pair है उसमें क्या speciality है कि अगर total angle का 90 होता है तो value same है जैसे की sin 30 की value आप देख लो और 30 में कितने add करेंगे तो 90 हैगा 60 और 60 की value देख लो same हो तो यह दोनों friends 90 वाली pair में जाएंगे तो मैं side पर लिख रहा हूँ sin cost ठीक है sin cost जो की 90 वाली pair में कि उसके angle का total 90 होगा तो value same वैसे हम 10 quad में देखते है friends 10 30 देख लो 10 60 देख लो ऐसा नहीं है कि 30 60 की बात है यह आप 60 30 देख लो तो भी same है यानि कि इसका भी होगा कि यह angle अगर total 90 करते 10 quad के तो value same होते तो यहाँ पर लिख रहा हूँ 10 quad और तिसरी जो pair है वो है cos x sec तो यहाँ पर लिख रहा हूँ 10 quad और last में लिखूंगा cos x sec so these are my values cos x sec अभी friends यह solve करने के लिए हमें उसकी जरुवत पढ़ेगे cos sec यह pairs आपको याद रखनी है मैं इसे 90 वाली pair बोलता हूँ अभी friends यह जो है sin theta is equals to cos 30 now let's convert this cos into sign तो sign में कैसे convert करेंगे sin 90-30 यानि के friends cos 30 की जो value है अगर अच्छी language बताना चाहो तो cos 30 की जो value है cos 30 की वो sign की line में किसकी है 60 की है लेकिन method से कर रहा तो 90-30 जो करेंगे उसकी value same होगी ठीक है so this will be sin theta equals to sin 60 so sin upon sin theta is equals to 60 sin sin cancel so theta equals to 60 so theta की value मुझा मिल चुकी है अभी friends हम क्या करेंगे इसके अंदर theta की जागा हम लिख देंगे 60 so is equal to मैं equation copy कर रहा हूँ 2 10 square theta minus 1 then 2 10 square 60 minus 1 then 2 1060 की value friends अभी 1060 की value table में सम ले आते है 1060 आप देख सकते हो root 3 so root 3 square minus 1 so 2 root 3 square is 3 minus 1 so 6 minus 1 so 5 so my answer is 5 अभी friends हमें समस्वार के जिसमें 10 की value दी गई है और इसमें sin cos है अभी friends इसमें 10 नहीं है हम क्या करेंगे तो सबसे पहले मैं जो question हो कोपी कर रहा हूँ that is 5 sin theta 5 let me write it clearly 5 sin theta plus 2 cos theta in denominator it's 3 sin theta minus cos theta now let's divide whole equation by cos हम पूरे equation को cos से divide करता है so यह हो जाएगा friends numerator के बाख करता हम numerator में यह हो जाएगा let me take it over here so that I can get more space to write let's say 5 sin theta upon sin theta पूरे equation को sin theta से divide कर रहे plus 2 cos theta upon sin theta here 3 sin theta upon sin theta here cos theta upon sin theta so friends यह क्या हो गया sin theta sin theta cancel sin theta sin theta cancel friends यह कैसे होगा यह cancel हो गया 5 plus 2 cos upon sin is cot so 5 plus 2 cot theta upon 3 minus cot theta now let's do something over here अभी friends समारे पास यो value है वो 10 theta के है so 10 theta is equal to 4 by 3 so cot theta will be 3 by 4 right because 10 का उलता cot होता है अगर आपको इस समझ नहीं यादा है friends तो आप मेरे trigonometry के video false से देखे क्योंकि यह थोड़ा ऐसा chapter है जिसमें आपको formulas compulsory पता होने चाहिए so I request all the viewers that watch my trigonometry videos first अभी friends इसमें क्या करेंगे हम तो यहाँ पर आपको एक statement लिखना था जो मैंने नहीं लिखाए को मुझे स्पेस की जरूरत है यहाँ पर आपको लिखना है dividing whole पूरे को मैंने divide किया dividing whole by एसा divide कि हमने sin theta अभी आप सोच रहे हो कि हम इसे cost से कर से तो कितना easy होता sin by cos 10 हो जाता direct value रख जाता तो solutions में आप देखो के तो वहीं करेंगे लेकिन मैंने वह इसलिए ने किया है कि आपको पता चले कि वह method हो यह method हो अब पूरे equation को sin से divide करो या cost से divide करो doesn't matter आपका answer तो 1 ही आएगा अभी friends मैं यहां पर लिख रहा हूँ 5 plus 2 cot की value है 3 by 4 so 3 by 4 then in denominator 3 minus 3 by 4 अभी 2 to the 4 यह हो गया 5 plus 3 by 2 denominator में हो जाएगा 3 minus 3 by 4 अभी friends क्या करेंगे हम तो अभी LC में ले लेंगे so let's write over here so that you can view clearly अभी friends इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 so let's simplify it क्या करेंगे 5 upon 1 here multiply multiply then plus 3 by 2 here multiply multiply 1 को कितने से multiply करेंगे तो 4 आएगा 4 4 2 को कितने से multiply करेंगे तो 4 आएगा 2 2 then let's go in denominator denominator में क्या होगा 3 by 1 1 को कितने से multiply करेंगे तो 4 आएगा 4 4 4 को कितने से multiply करेंगे तो 4 आएगा 1 1 so it will be 5 4s are 20 3 2s are 6 upon 4 here 3 4s are 12 minus sorry I just trot plus it's minus 12 minus 3 upon 4 so it will be 26 upon 4 and here 12 minus 3 is 9 so it's 9 by 4 let's me use the another pen so that you can do it clearly 26 by 4 and this to reciprocal मिले ना है तो 4 by 9 4 4 cancer so my answer is 26 by 9 26 by 9 that is option C I just use this place only so that एक screen में आपको पुरा clear cut up देख सको तो I think आपको यह समझेगा यह एक minus है plus नहीं है अभी friends यहां पर आ जाता है यह सही में बहुत इंट्रस्टिंग है क्योंकि मैंने यह जो बनाया हुआ है friends वो condition से बनाया हुआ है सबसे पहले मैं आपको जो situation lesson के अंदर है जो मतलब sum के अंदर है वो मैं आपको explain करने के try करता हूँ let me use this on walking for search of a ball x meter on a slope यह slope जो है वो x meter है वो ही क्यों क्योंकि यह slope में बागे सब्सक्राइट है यह straight है यह straight है ठीक है hypertenuous is a slope and ground के साथ जो है यहां पर यहां पर 30 का एंगल बना रहे है ठीक है friends okay and वो क्या करता है y depth में पहुंच जाता है ठीक है slope में तो यह जो है वो depth है y depth ठीक है then relation बताना है x और y का अभी friends हमें देखने से ही लग रहा है कि जो तो legs है यह दोनों legs हो गए ठीक है let's name it a b c so for your convenience let me say a b and b c are legs these are legs right and a c is hypotenuse a c is hypotenuse अभी friends इसके लिए में एक important rule बता रहा हूं जो जो साइट textbook में नहीं है but मैं आपको बता रहा हूं जिसा आपको calculation बहुत easy हो जाएगा कोई भी ऐसा triangle जिसमें 30 angle बन रहा है 30 angle form हो रहा है तो उसमें let's say this is shorter leg ठीक है so s l this is the leg shorter leg यानि आपको देखे लग रहा है कि b c जो longer l longer leg है तो ll and sl जो shorter leg होता है that is always one half of hypotenuse ठीक है तो अभी आप value रख दो shorter leg is y 1 upon 2 hypotenuse is x अभी इस पर सापको relation में लेगा है तो को यह साइड ले लेते हैं 2y is equal to 1x let's say x is equal to 2y यह जो हमारा answer मैंने tick क्या हुआ है यह सही है अभी friends यह मैं reality में भी आपको दिखा सकता हूं यह मैंने सही में 30 angle measurement से बनाया हुआ है so let me show it to you so that you can perfect मैंने 30 बनाया हुआ है मैंने sharpen pencil use qv है अभी friends यह 30 है तो सही में यह जो y वाला है subtle leg उसके double hypotenuse होगा देखिए यह दिख रहा है आपको 4 cm perfect अभी आप hypotenuse को measure कीजिए दिख रहा है आपको 8 cm isn't it तो यह सही में ऐसा हुआ अभी friends तुसरी एक बास जो बताना जा रहा हूं यह mcq के साथ related नहीं है फिर भी में बता रहा हूं subtle leg का relation आपको बता चल गया subtle leg is one half of hypotenuse इसी तरह longer leg is what one half of root 3 hypotenuse isn't it this is same as that root 3 hypotenuse so यह जो lower leg है sorry longer leg है उसके बारे में हम करते है so 1 upon 2 into root 3 into hypotenuse is what hypotenuse is 8 तो हम check करते हैं यह सही में match हो रहा है करें let's use the calculator अभी friends हम calculator use करते है 1 upon 2 is you know 0.5 खिक है अभी हमें root 3 की value ते रहे सब सबले root 3 की value निकाल लेते हैं तो friends हमारे पास 3 और उसका root निकालो तो यह हमारे पास value है multiply by 0.5 because 1 upon 2 is 0.5 and multiply by 8 it is a measure of hypotenuse तो आपको answer मिला 6.928 almost near to 7 ठीक है अभी आप measure कीजिए कि क्या आपका BC 7 measure का है तो आपको मिलेगा ठीक है देख सकते हैं आप 7 measure का perfect है है तो यह मैंने प्रूब करता है तो relation आपको note down करना है तो कर लो longer leg is 1 upon 2 root 3 into hypotenuse and shorter leg is 1 upon 2 1 upon 2 into this is shorter leg or here let's say SL is equal to 1 upon 2 hypotenuse so here my answer is C so हमने 30 तक MCQ यहां finish कर दिया friends I hope यह video के अंदर मैंने यह को question आपको समझाने के try की है वो बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है अगर आपको हमारे videos कैसे लग रहे है आप YouTube पे comments देखे वीडियो दे सकते हो YouTube पे कहीं videos आपको नहीं दिखेंगे private mode में है वो इसलिए friends कि यह quality videos बनाने के लिए जो cost होता है उसके लिए we need some fund so you can buy our videos they are not that costly anybody can afford so if you want to buy this video I will allow you to watch my all private videos by say paying some small amount to this social activity thank you so much